स्वागत है दोस्तों। तो आज हम बात करेंगे Pi Network के बारे में। पाई ऐप में एक नया अपडेट आया है, उससे रिलेटेड क्या ये नया अपडेट है, पुराना अपडेट है, इससे हमें क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, इन सब पर चर्चा करेंगे। avive वर्ल्ड में एक ट्वीट आया है, उस पर चर्चा करेंगे। इस ऐप के बारे में कोई कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स आए थे कि क्या ये फेक हो सकता है, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। उसके बाद हम चर्चा करते हैं cakecore के बारे में। cakecore में भी एक ट्वीट आया, उस पर भी आज हम चर्चा करेंगे। तो स्वागत है आप सबका मेरा चैनल U_Crypto, क्रिप्टो की दुनिया, free mining की दुनिया। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। तो स्टार्ट करते हैं हम cakecore की तरफ से। पहले cakecore में एक अपडेट आया है, वो अपडेट हम देख लेते हैं। We are working very hard to verify your ID as quickly as possible. जितने जल्द से जल्द हो सकते हैं हम हमारी आपकी आईडी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। You will be able to withdraw, ये पार्ट ठीक से सुन लेना दोस्तों। You will be able to withdraw cake in phase three. Phase three में आप केक कॉइन्स विड्रॉ कर सकते हैं once your ID has been verified. आपकी आईडी वेरीफाई होने के बाद आप फेज थ्री में कॉइन विड्रॉ कर सकते हैं। Take a look at our road map here. तो ये रोड मैप है, यहाँ पर आप जाकर इनका रोड मैप देख सकते हो। तो ये रोड मैप है उनका। जुलाई में वेरीफाई यूजर आइडेंटिटी होने वाली है, तो जुलाई तक हमें यूजर आइडेंटिटी वेरीफाई करनी है। अगस्त में इनका एयर ड्रॉप स्टॉप होने वाला, आईसीओ भी स्टॉप होने वाला है और विड्रॉल भी स्टार्ट होने वाला है। तो ये फेज थ्री है। तो शायद अगर ये सब कुछ सही रहा, इनके रोड मैप की तरह से सब कुछ परफेक्टली गया, तो हमें इसमें से कॉइन विड्रॉ कर सकते हैं। और आगे वाली बात ठीक से पढ़ लेना, ठीक से देख लेना, आप भी खुद जाकर ये पॉइंट पढ़ लेना, क्योंकि ये हमसे रिलेटेड बहुत अच्छी जानकारी है। And remember, you won't have to pay any fees for us for your withdrawal. तो आपको हमें कोई भी फीस नहीं देनी पड़ेगी। वेल एंड गुड, अच्छा लगता है ना सुनने को, तो गुड। ये सब ऐप में अच्छा लग रहा है, इनका रोड मैप भी है और इन्होंने अभी ही कह दिया है कि विड्रॉल को आपको फीस नहीं लगने वाली है। वेल एंड गुड, अब सब कुछ तीन महीने रह गए हैं, तीन महीने में हर चीज़ अगर ठीक हो जाती है तो शायद हम इसमें से विड्रॉल कर सकते हैं और अच्छा रेट लग जाए, ये सिर्फ आशा कर सकते हैं। तो ये थी cakecore के बारे में। अभी avive वर्ल्ड में जाते हैं। तो avive वर्ल्ड में जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि एक अपडेट आ चुका है, तो उन्होंने आज ट्विटर पे डाल दिया है, ये अपडेट है at Avive world we always innovating and our latest upgrade is just beginning and what we have in the store. तो प्ले स्टोर में जाइए और आपका ऐप अपडेट कर लीजिए। अपडेट करना क्यों जरूरी है, अपडेट के बाद क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। अपडेट करेंगे तो इंटरफेस टोटली चेंज हो चुका है। देखो आपके सामने दिख रहा है, इतना अच्छा इंटरफेस है, सब कुछ चेंज हो चुका है, हर चीज क्लियरली दिखती है। आपका अपडेट करने के बाद, ऐप अपडेट करने के बाद आपको क्लेम पर क्लिक करना है। क्लेम पर क्यों क्लिक करना है? क्योंकि आपकी सोल पावर जो है वो पाँच हजार से बढ़ जाएगी। समझ गए दोस्तों, सोल पावर बहुत इंपॉर्टेंट होती है माइनिंग ऐप्स में। तो ये जो सोल पावर है ये पाँच हजार से आपकी बढ़ जाएगी। मैं क्लेम कर देता हूँ। क्लेम करने के बाद आप देख सकते हो मेरी सोल पावर पाँच हजार से बढ़ चुकी है।
तो अभी avive वर्ल्ड के बारे में वही बात करते हैं। तो बहुत सारे लोगों का कहना है कि इनका रोड मैप नहीं है, क्या है, टोकोनॉमिक्स ठीक से नहीं है, ऐसा नहीं है, व्हाइट पेपर ये नहीं दिया, तो क्या ये ऐप फेक हो सकता है? दोस्तों देखो, फेक तो हर चीज़ हो सकती है, उसमें तो कोई किसी की गारंटी नहीं ले सकता, क्योंकि हम लोग तो अभी बस माइनिंग करते हैं, हमारा ना कंपनी से कोई रिश्ता है, रिलेशन है, ना कंपनी में कोई हमारे फ्रेंड्स है जो हमें बता सके अभी ही कि ये चीज़ लीगल है या इलीगल है। तो हम जस्ट गेसेस कर सकते हैं। तो अभी गेसेस करने का क्या बात होता है, तो पहली बात ये देख लो, गेसेस ऐसे कर सकते हैं। अभी इनका ट्विटर हैंडल कितने फास्ट ग्रो हो रहा है, 290 के फॉलोअर्स हो रहे हैं। कल का वीडियो में 290 थे, मतलब लगभग 10,000 फॉलोअर्स रोज बढ़ रहे हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि पूरी दुनिया में इस पर लोग ज़्यादा भरोसा रखते जा रहे हैं, इनके फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं। ये बात हो गई। अभी सिर्फ रोड मैप नहीं है इसलिए शक करना ये पसंद नहीं होता है, मतलब डाइजेस्ट नहीं होता। अभी समझो बहुत सारे पास्ट में आके गए टोकन से, गोल्ड सैंड, इसका तो पूरा गोल्ड सैंड में जिसमें हमने माइनिंग की थी, हाँ 6 महीने माइनिंग चली थी, पूरा रोड मैप था, रोड मैप की तरह वो लोग आए और जिस दिन लॉन्चिंग होने वाला था उस दिन उन्होंने पैसे मांग दिए, बिना पैसे के वो विड्रॉल नहीं दे रहे। बीसीएल में भी वही हो रहा है, बिटकॉइन लीजेंड में भी वही हो रहा है, विदाउट फीस के वो विड्रॉल नहीं दे रहे। सुपर एक्स में उन्होंने कोई तो क्राइटेरिया निकाला, सुपर एक्स तो कितना बड़ा एक्सचेंज है, हम्म, कितना सब कुछ सही है, लेकिन उन्होंने विदाउट ट्रेडिंग के हम हमारे कॉइन्स नहीं निकाल सकते। तो रोड मैप है तो सही है, ऐसे नहीं कह सकता। अभी के रिसेंट ले लो, के जेड एन ले लो, बी लव ले लो, इनके रोड मैप्स टोटली हमारे पास है, लेकिन क्या हम इन पर भरोसा रख सकते हैं? नहीं ना। तो बस अब जो चल रहा है फ्री का माइनिंग है, दिन में सिर्फ 5 सेकंड देना है, इस पर ज़्यादा विश्वास नहीं करना। बस दो चीज़ करना है, मतलब जो बोलते हैं ना भरोसा, मतलब आशा, एक्सपेक्टेशंस, ये दो चीज़ में बहुत कम लाइन है, वो बहुत कम लाइन होती है, उसको संभाल के रखना है, होप और एक्सपेक्टेशन। तो हम लोग ये जो माइनिंग ऐप में कर रहे हैं उस पर होप रखेंगे कि इसमें से हमें कुछ तो इनकम हो जाए, हमारी जिंदगी बदल जाए, ये होता है होप। तो होप से क्या होता है, ये सिर्फ हम आशा करते हैं कि ऐसा होगा, तो जब होप्स टूट जाते हैं तो हमें दुख नहीं होता। और एक्सपेक्टेशंस, तो एक्सपेक्टेशंस क्या होता है, हाँ इसमें हम माइनिंग करेंगे तो हमें इतना पैसा मिल जाएगा और हम अमीर बन जाएंगे, हमारी तकदीर बदल जाएगी। तो एक्सपेक्टेशंस और ये इसमें फर्क है। तो एक्सपेक्टेशन रखने पर हमें दुख होता है। तो बस ये माइनर फर्क है, इसमें संभल के रहना, कोई प्रॉब्लम नहीं। कोई भी माइनिंग ऐप हो इसमें सिर्फ 5 सेकंड देते हैं तो इसमें हमारी लाइफ बदल सकती है। ये थी avive वर्ल्ड की जानकारी। अब चलते हैं Pi Network की तरफ। Pi Network में एक ट्विटर हैंडल पे एक ट्वीट आया है, उन्होंने कहा है कि आपको ऐप में अपडेट आया है तो आपको अपडेट करना है। तो आपके सामने अगर आप अपने ऐप पे जाते हो और ऐप पर यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपके सामने पूरा अपडेट दिख जाएगा। तो अपडेट पे क्लिक करते हैं, ऐसा इंटरफेस शुरू हो जाएगा। तो इस इंटरफेस में क्या-क्या लिखा है ये सब कुछ मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ब्लॉग पर टेक एंड प्रोडक्ट अपडेट है, तो ये वाला पूरा इंटरफेस है आपके सामने। तो इसमें बहुत सारी जानकारी लिखी है, क्या है क्या नहीं, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। इकोसिस्टम एंड ऐप डेवलपमेंट, तो इकोसिस्टम में लोग कैसे डेवलप करने वाले, क्या करने वाले इकोसिस्टम है वो बताया गया है। ये टेस्टनेट है जो हमने पार्ट लिया था, टेस्टनेट जो अभी ट्रांसफर हो रहे हैं वो हमारे सही चल रहे हैं। एक बात पूरी सुन लो, शॉर्ट में सुन लो ये सब। उसके बाद डेवलपर्स वॉलेट के बारे में जानकारी दी है।
हैकाथॉन, क्वार्टर वन हैकाथॉन में उन्होंने क्या किया उसमें बताया, ब्रेनस्टॉर्म में क्या डेवलपमेंट हुई वो बताया, पाई ओपन सोर्स लाइसेंस है उसके बारे में बताया है, मेननेट के बारे में सब कुछ दिया है कि आपका मेननेट माइग्रेशन होने के बाद कैसे पैसे ट्रांसफर करने हैं, कैसे पाई ट्रांसफर करने हैं, इसके बारे में जानकारी दी है। वेबसाइट डिजाइन है उसकी जानकारी दी है, केवाईसी से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी दी है, ये टेंटेटिव केवाईसी क्या है, मतलब वो ज़्यादा चेकिंग कर रहे हैं as allowed by newly enabled accounts. तो न्यूली एनेबल्ड अकाउंट्स की ज़्यादा टेंटेटिव केवाईसी की वो चेकिंग कर रहे हैं, इसके बारे में जानकारी दी है, एंड क्लोज मेननेट के बारे में जानकारी, मतलब ये पूरी जानकारी जो है वही पुरानी वाली जानकारी है। मतलब आप जैसे बोल देते हैं ना नए बॉटल में पुरानी शराब, वैसे वाला पार्ट है। तो लेकिन इसमें मेन पार्ट जो है पाई पे हमें भरोसा क्यों करना है, तो ये दो पार्ट है इनका। इन्होंने कहा है एनक्लोज मेननेट फेस में वो क्या क्या करने वाले हैं before bringing open mainnet, mainnet लाने के पहले वो क्या क्या करने वाले हैं, ये दो पार्ट है। Mass KYC identification, scalable KYC solution, migration, mobile mining, balance to Pi mainnet, तो ये सब चीज उन्होंने कहना करना है। Creation of real utilities for Pi cryptocurrency through the Pi ecosystem. अभी आप बोलेंगे अरे हर बार ये यूटिलिटीज की बात कर रहे हैं, क्रिएशन बोल रहे हैं, इकोसिस्टम बोल रहे हैं, क्या है? तो यूटिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों। यूटिलिटी आज बिटकॉइन की यूटिलिटी बहुत है, बहुत जगह पे कॉइन यूज होता है, यूज के यूजर केस बहुत बड़ा है, इसलिए उसका रेट बढ़ रहा है। तो अभी पाई काम कर रहा है, तो चार साल निकल गए और कितने साल निकलेंगे कोई गारंटी नहीं है। केवाईसी को कितना टाइम निकलेगा कोई मतलब नहीं है। बस हम माइनर्स है तो इसमें माइनिंग करेंगे, आगे जो होगा वो अच्छा ही होगा, क्योंकि अगर ये यूटिलिटी यूजर केस बढ़ा रहे हैं तो फ्यूचर में ये ऐप बहुत अच्छे रेट से लिस्ट हो सकता है। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसे ही बढ़िया अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। अगर आप मेरा टेलीग्राम चैनल, उसके साथ मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो या मुझे ट्विटर पे फॉलो करना चाहते हो तो इन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कल फिर मिलेंगे इसी टाइम पर इतने ही अच्छे अपडेट्स के साथ। Bye bye friends, see you.